गांव में एक चुड़ैल का खौफ। एक गांव में एक चुड़ैल का इतना खौफ था कि लोग सूर्यास्त के बाद अपने घरों से बाहर निकलने में भी डरते थे।
अरे गोलू, इस काली चुड़ैल ने तो सबका जीना हराम कर दिया। कल रात में उसने चैतू की बकरी का काम तमाम कर दिया।
अरे भैया माखन, मैंने सुना है वह काली भयानक चुड़ैल सफेद साड़ी पहनती है और उछल उछल कर चलती है।
कैसे हो पहलवान जी? क्या बताएं गोलू भाई, जो सबका हाल है वही हमारा भी है। काली चुड़ैल से बचाओ, यही हमारा नारा है।
भैया बचकर रहना, वो चुड़ैल अब तक कई मूछ वालों को आसमान दिखा चुकी है, कई सूरमा को धूल चटा चुकी है।
ये बात तो सही कहा आपने, बैजू पहलवान ने तो अपनी मूछ ही मुड़वा ली है।
दूसरे दिन पहलवान को रास्ते में बूढ़े बरगद के नीचे काली चुड़ैल ने घेर लिया। मंदू के तो पसीने ही छूट गए। <laughs> तू बड़ा पहलवान बना फिरता है, आज तुझे मैं मजा चखाऊंगी।
म-, म-, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, मुझे छोड़ दो।
मैं किसी को नहीं छोड़ती, सारे गांव के लोग मेरे दुश्मन हैं। <laughs> काली चुड़ैल उनको तीन चार बार पटकती है। उनके हाथ में चुड़ैल की चोटी आ जाती है। काली चुड़ैल डरकर वहां से गायब हो जाती है। दूसरे दिन चुड़ैल ने एक बुजुर्ग को बहुत सताया, वो बीमार हो गया। गांव के लोग ये सब खबर सुनकर डर जाते हैं और सभी एक तांत्रिक के पास जाते हैं।
महाराज, काली चुड़ैल ने तो हमारे नाक में दम कर रखा है। हमारे गांव को इस काली चुड़ैल के साए से बचाइए, आप कोई युक्ति लगाइए। ये चुड़ैल बहुत ही बलशाली है, ये पूरे गांव से बदला लेने वाली है। बहुत साल पहले इसके पति को गांव के ही कुछ लोगों ने मार दिया था। इसे मर्द जाति से ही नफरत हो गई और ये मरकर चुड़ैल बन गई।
महाराज, अब हमें और ज्यादा मत डराइए, इससे बचने की कोई राह दिखाइए।
मैं मंत्र द्वारा उससे आप लोगों की मुक्ति का उपाय करूंगा। आप लोग कुछ दूर खड़े हो जाइए।
तांत्रिक मंत्र का जाप शुरू कर देता है और काली चुड़ैल उसके सामने आकर मंडराने लगती है।
तू क्या चाहती है?
बदला।
बदला, मुझे पूरे गांव वालों से बदला लेना है।
तेरे पति को मारने वाले लोग अब इस दुनिया में नहीं हैं। तू इनसे फिर क्यों बदला लेना चाहती है?
ये लोग भी तो उन्हीं की संतान हैं।
क्या तू अपने पति से मिलना चाहती है?
हाँ हाँ हाँ, मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। क्या तुम मुझे उनसे मिला सकते हो?
हाँ, मैं तुम्हें तुम्हारे पति के भूत से मिला सकता हूँ। तुम्हें मुझे एक वचन देना होगा, तुम फिर यहाँ कभी नहीं आओगी।
मैं वचन देती हूँ कि फिर मैं यहाँ कभी नहीं आऊंगी। अब मुझे मेरे पति से जल्दी से मिलाओ। तांत्रिक ने मंत्र पढ़कर उस भूत का आवाहन किया और वो उसके सामने प्रकट हो गया। काली चुड़ैल खुश हो गई और अपने पति के भूत से लिपट गई। दोनों वहां से आकाश की तरफ उड़ते चले गए और अदृश्य हो गए। सभी गांव वाले खुशी खुशी रहने लगे।